हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। आईटीआई के जितने छात्र इस समय एग्जाम देने जा रहे हैं सभी से रिक्वेस्ट होगा इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और जो लोग चैनल पे नए होंगे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देंगे। तो चलिए आज का क्वेश्चन शुरू करते हैं। ये क्वेश्चन है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का है, चाहे आप इलेक्ट्रीशियन से या फिटर से या किसी भी ट्रेड से आप आईटीआई करें तो आपके लिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन मैं आपको एक मॉडल पेपर के रूप में प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो आप लोग कंप्लीट देखिएगा। क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, साक्षात्कार में प्रश्नों के उत्तर सदा गंभीर में होने चाहिए या घुमावदार होने चाहिए या विपरीत होने चाहिए या संक्षिप्त सरल एवं शाब्दिक होने चाहिए। तो ये आपका जो होना चाहिए संक्षिप्त सरल एवं शाब्दिक होना चाहिए, जो कि ऑप्शन में आपका डी ऑप्शन दिया गया है। तो क्वेश्चन के अनुसार डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर दो पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि एक सफल प्रबंधक बनने के लिए खाली स्थान बनना पड़ता है, दुर्बल श्रोता या सक्रिय श्रोता या निष्पक्ष या पक्षपाती। तो इसमें आपका सही हो जाता है सी ऑप्शन, जिसको बोलते हैं निष्पक्ष, जो कि ऑप्शन में आपका सी ऑप्शन दिया गया है, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि किस संचार में अधिक स्थिरता होती है, लिखित में या शारीरिक में या मौखिक में या कोई भी नहीं। तो इसमें आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, जिसको हम लिखित बोलते हैं। तो ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि प्रभावी संचार के सिद्धांत है साधारण भाषा या कठिन भाषा या प्रत्यक्ष या ए व सी दोनों। तो इसमें आपका सही हो जाता है डी, मतलब कि ए भी आपका सही है और सी भी सही है। साधारण भाषा और प्रत्यक्ष संदेश वाहन भी होने चाहिए, इसलिए यहाँ पर ए और सी दोनों करेक्ट आंसर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर पाँच पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि एक सीपीयू को कंप्यूटर का खाली स्थान भी कहा जाता है, दिमाग बोला जाता है या लात या वाहन या कोई नहीं। तो इसको बोला जाता है दिमाग। सीपीयू क्या होता है, इसका दिमाग होता है और सीपीयू का पूरा नाम होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो इस चीज़ को भी आप नोट कर लीजिएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि इनमें से क्या एक हार्डवेयर डिवाइस नहीं है, माउस या कीबोर्ड, विंडोज या प्रिंटर। तो इसमें जो आपका नहीं है वो आपका आता है विंडोज, जो कि ऑप्शन में आपका सी ऑप्शन दिया गया है। तो क्वेश्चन के अनुसार सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि एक पेन ड्राइव खाली स्थान मेमोरी डिवाइस होती है, तो ये किस प्रकार की डिवाइस होती है, तो ये एक बाहरी डिवाइस होती है। बी ऑप्शन करेक्ट मारेंगे। क्वेश्चन नंबर आठ पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि वर्ड में प्रिंट कमांड का शॉर्टकट क्या होता है, कंट्रोल सी या कंट्रोल पी या कंट्रोल पी या यहाँ पर आपको दिया गया है टैब पी। तो इसमें आपका जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाता है, कंट्रोल पी होता है। यहाँ पर वर्ड में प्रिंट कमांड का जो शॉर्टकट होता है वो कंट्रोल पी होता है, इसको नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन यहाँ पर नौ में, जिसमें पूछा गया है कि एक्सेल की पुरानी फाइल से नई फाइल बनाने के लिए खाली स्थान का प्रयोग किया जाता है, सेव एज का या सेव का या कॉपी का या पेस्ट का। तो नई फाइल की बात कर रहा है तो यहाँ पर हम सेव एज का प्रयोग करते हैं, जो कि यहाँ पर हमारा ए ऑप्शन दिया गया है। एक्सेल का पुरानी फाइल से नई फाइल बनाने के लिए हम सेव एज का प्रयोग करते हैं।
अगले क्वेश्चन पे आते हैं जिसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि इंटरनेट संचार के लिखित नियमों को खाली स्थान कहते हैं, इसको क्या बोला जाता है? तो इसको हम प्रोटोकॉल बोलते हैं, जो कि ऑप्शन में हमारा बी ऑप्शन दिया गया है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं जिसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि जिस वेब पेज में बदलाव न किए जा सके उन्हें क्या कहते हैं, डायनामिक या सिंपल या फ्लो या स्टेटिक। तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं दोस्तों स्टेटिक, जो कि ऑप्शन में हमारा डी ऑप्शन दिया गया है। तो क्वेश्चन के अनुसार डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं जिसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि basic H T M L code अनुनाद के लिए खाली स्थान प्रयोग होता है, इंटरनेट या सर्वर या ब्राउजर या वेबसाइट। तो इसमें जो प्रयोग किया जाता है उसका नाम होता है ब्राउजर, जो कि ऑप्शन में आपका सी ऑप्शन दिया गया है। तो सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं जिसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत में I T A C T कब पारित किया गया, ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये हर बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो 2000 में आपका ये किया गया, तो ये आपका ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन में आते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 14 में, जिसमें पूछा गया है कि औपचारिक संचार के कितने प्रकार होते हैं। तो औपचारिक संचार के जो प्रकार होते हैं वो तीन प्रकार होते हैं। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है कि she does not like him, जो आपका ये जो आपका क्वेश्चन है ये आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट है, इसको पूछ रहा है कि नेगेटिव में बनाइए। तो इसमें आपका नेगेटिव में जब आप बनाएंगे तो ये क्या बनेगा, तो ये आपका she does not like him है, इसको नकारात्मक वाक्य बताएं। तो ये खुद ये नकारात्मक है, जो कि यहाँ पर नॉट आपका लगा है, तो ये आपका खुद यहाँ पर निगेटिव यहाँ पर बता रहा है। तो यहाँ पर सी लाइक हिम ये आपका नकारात्मक वाक्य है, इसको आपको पॉजिटिव करना है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा C option, she likes him, ठीक है, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं जिसमें क्वेश्चन पूछा गया है क्वेश्चन 16 कि एक car run over a girl को निष्क्रिय वाक्य में बदले, मतलब कि निष्क्रिय मतलब यहाँ एक्टिव और पैसिव का आपने नाम यहाँ पर सुना होगा, उसी को यहाँ पर पूछ रहा है। तो जब इसको आप बदलने के जो तो आपका जो ऑब्जेक्ट होता है वो किसमें आ जाता है, सब्जेक्ट में आ जाता है। तो सब्जेक्ट में ए गर्ल यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप इसको इसमें आप क्रिया को पकड़िए, तो इसमें आपका कोई भी क्रिया यहाँ पर नजर नहीं आ रही है, जो कि यहाँ पर आपको हेल्पिंग वर्ब लगाना है। तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट है तो पास्ट में चला जाएगा, तो ये आपका वाज हो जाएगा। उसके बाद ये आपका जो क्रिया है रन, तो इसमें थर्ड फॉर्म में जो आ जाएगा ये आपका रन, आ, आ, यहाँ पर रन और रन होता है, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं हमारा यहाँ पर थर्ड फॉर्म यहाँ पर रन है। उसके बाद यहाँ पर सब्जेक्ट को हम उठा के ऑब्जेक्ट की जगह पर रख देते हैं। तो इसमें आपका जो सब्जेक्ट है वो क्या है, इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका जो है यहाँ पर ए कार मतलब कि ओवर ए कार जो है आपका ऑब्जेक्ट के रूप में है, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा ओवर बाई बाई यहाँ पर लगाते हैं पैसिव वॉइस में सभी को मालूम है, तो यहाँ पर ओवर बाई ए कार ये आपका हो जाएगा पैसिव। तो इस तरह आपका एक्टिव से पैसिव बनता है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन में आते हैं जिसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि एग्जैक्ट खाली स्थान प्रकार है, माउस या प्रिंटर या लाइट या सॉफ्टवेयर। जो एग्जैक्ट के प्रकार है इसमें से कौन से हैं, तो ये आपका प्रिंटर जो आता है ये एग्जैक्ट के प्रकार के अंतर्गत आता है, तो हम बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर मारेंगे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं जिसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि कंप्यूटर के वह भाग जिन्हें स्पर्श किया जा सके क्या कहते हैं, हार्डवेयर बोलते हैं या सॉफ्टवेयर बोलते हैं या विंडोज बोलते हैं या कोई नहीं। तो इसमें आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, जिसको हम हार्डवेयर बोलते हैं। ए ऑप्शन जो दिया गया है हमारा ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है।
अगले क्वेश्चन पे आते हैं जिसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्न में से क्या एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, एम एस डॉस या विंडोज या इंटरनेट या ए व बी दोनों। तो इसमें जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत आता है उसको हम बोलते हैं एम एस डॉस और विंडोज, जो कि ऑप्शन में आपका ए व बी दिया गया है। तो यहाँ पर हम डी ऑप्शन करेक्ट मारेंगे, ए व बी दोनों। अगले क्वेश्चन पे आते हैं जिसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि लिखे गए टेक्स्ट को हमेशा के लिए एक जगह से दूसरी जगह भेजने के लिए किसका प्रयोग करते हैं। आप मोबाइल भी यूज करते होंगे तो आपको मालूम होगा एक फाइल में से या एक फोल्डर में से हम किसी भी कोई यहाँ पर कोई भी प्रोग्राम है या सॉफ्टवेयर या कोई एप्लीकेशन है या कोई भी चीज़ है, फोटो गैलरी या कुछ भी चीज़ का है, तो उसको हम कट करते हैं, मतलब दूसरी फाइल में हम जगह भेजते हैं हमेशा के लिए, मतलब कि पहले फाइल में न रहे दूसरी फाइल में चल जाए तो हम क्या करते हैं, कट करते हैं या मूव भी करते हैं। तो इसमें आपका मूव नहीं दिया गया तो इसमें हम क्या मारेंगे, बी ऑप्शन मारेंगे जिसको हम कट बोलते हैं, तो बी ऑप्शन हम करेक्ट मारेंगे। अगले क्वेश्चन में आते हैं जिसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि एक्सेल में किसके द्वारा हम साहित्य या फलनों का प्रयोग करते हैं, प्रिंटर या सेटअप या विंडोज या निम्नलिखित में से कोई नहीं या निम्न में से कोई नहीं। तो इसमें प्रयोग होता है आपका विंडोज का, जो कि ऑप्शन में आपका सी ऑप्शन दिया गया, सी ऑप्शन हम करेक्ट मारेंगे। अगले क्वेश्चन में आते हैं जिसमें आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि एक मॉडम किस द्वारा एक कंप्यूटर तक डिजिटल डाटा का संचार करता है। ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसमें आपका जो सही हो जाता है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है, फोन लाइन का इसमें उपयोग किया जाता है, तो बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। बी ऑप्शन अब करेक्ट आंसर मारेंगे, इसको ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तेईस में, जिसमें पूछा जा रहा है कि निम्न में से क्या एक वार्ता को बाधा नहीं है। इसमें ऑप्शन दिया गया आत्मविश्वास, बी ऑप्शन दिया गया संयम और यहाँ पर दिया गया आसानित वातावरण और डी ऑप्शन दिया गया इनमें से कोई नहीं या कोई भी नहीं। तो इसमें आपका सही हो जाता है डी ऑप्शन, जिसको हम बोलते हैं कोई भी नहीं, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है जो कि इसमें बाधा नहीं है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं जिसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया यहाँ पर कि श्रवण कला मुख्यतः खाली स्थान पर निर्भर करता है, ये किस पे निर्भर करता है इसमें आपसे पूछा गया है। अब यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जैसे कि three A, three C, three Z और यहाँ पर फोर ए। तो यहाँ पर आपका जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाता है, जिसको थ्री ए बोलते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं जिसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि यदि कोई समस्या खुद से ना सुलझे तो उसे क्या करना चाहिए, छोड़ देना चाहिए या विशेषज्ञों की मदद लेनी चाहिए, दूसरों को पर छोड़ दें या समय वर्ध करते हैं। तो इसमें आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर, विशेषज्ञ की मदद लेनी चाहिए, मतलब कि अपने से ऊपर के सीनियर की मदद लेनी चाहिए। मान लीजिए आप वर्कशॉप में कार्य करें, कोई भी चीज़ आपको समझ में नहीं रही तो टीचर से या अपने सीनियर से आप उसको जान सकते हैं। तो वही क्वेश्चन का मतलब है। ये थे दोस्तों यहाँ पर कुछ पच्चीस क्वेश्चन आपको यहाँ पर कवर किया। यदि आप इस तरह से कोई भी क्वेश्चन आप चाहते हैं या किसी भी क्वेश्चन में आपको किसी प्रकार का डाउट होता है तो कमेंट में पूछ लीजिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगा। फिलहाल दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।